मैं एक ऐप बना रहा हूँ जो नमाज की पाबंदी के लिए बहुत हेल्पफुल होगी।
माशाअल्लाह।
जी गीबत क्या होती है?
किसी की पीठ पीछे बुराई करना गीबत कहलाता है।
हम्म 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 हम्म
raiqa बेटा क्या हुआ? चोट तो नहीं लगी?
नहीं, अल्लाह का शुक्र।
आपको कच्चा फल नहीं तोड़ना चाहिए और आप नीचे गिर गईं, इससे आपके कपड़े गंदे हो गए।
कपड़े गंदे हो गए तो क्या हुआ?
बेटा हदीस के मुताबिक सफाई निस्फ ईमान है, तो हमें सफाई का ख्याल रखना चाहिए।
बाबा ये हदीस तो हमारी टीचर ने भी बताई है।
बेटा आप कब से यहाँ टाइम पास कर रही हैं? आपको तो अपना होमवर्क करना था।
जी बाबा, वो तो मैं कर ही लूंगी।
बेटा जिस काम का जो वक्त है वो काम उसी वक्त पर होना चाहिए। जिंदगी में डिसिप्लिन होना बहुत जरूरी है। ghulam Rasool को देखिए कैसे सारे काम वक्त पर करते हैं।
जी बाबा।
बाबा मैं Usaid भाई के घर जा रहा हूँ।
जी ठीक है बेटा।
मैंने आपको बताया था ना कि मैं एक जबरदस्ती चीज बनाने जा रहा हूँ।
जी बिल्कुल, मुझे पता है Usaid भाई आप क्या बनाने जा रहे हैं।
अच्छा तो फिर बताएं मैं क्या बना रहा हूँ?
एक ऐसी डिवाइस जो Babloo Aur Faizan भाई की करंट लोकेशन बता सके, क्योंकि ये दोनों हमेशा लेट होते हैं।
नुमान भाई आपने तो गीबत कर दी, और गीबत तो बहुत बड़ा गुनाह है।
अच्छा जी गीबत क्या होती है?
किसी की पीठ पीछे बुराई करना गीबत कहलाता है।
ओ, आइंदा गीबत नहीं करूँगा।
मैं एक ऐसी ऐप बना रहा हूँ जो हर नमाज के बाद हमें रिमाइंड कराएगी।
यानी हर नमाज के वक्त मोबाइल में अलार्म बजेगा।
ना सिर्फ ये बल्कि डेली रूटीन के शेड्यूल को भी मेंटेन रखने में हेल्पफुल होगी।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम।
मैं एक ऐप बना रहा हूँ जो टाइम मैनेजमेंट और नमाज की पाबंदी के लिए बहुत हेल्पफुल होगी।
माशाअल्लाह, ये तो बहुत कमाल की ऐप होगी। लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए डेली रूटीन का शेड्यूल सेट करना बहुत जरूरी है। और नमाज के बारे में हदीस है कि हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह पाक फरमाता है अगर बंदा वक्त पे नमाज कायम रखे तो मेरे बंदे का मेरे जिम्मे करम पर अहद है कि उसे अजाब ना दूं और बेहिसाब जन्नत में दाखिल करूं। इंशाअल्लाह आपकी ऐप सक्सेसफुल रहेगी।
इस ऐप की हम सब का जरूरत है, खास तौर पर Babloo Aur Faizan भाई को तो बहुत ज्यादा ही जरूरत है। कितनी देर लगा दी उन दोनों ने, अब तक नहीं पहुँचे।
दोनों आते ही होंगे।
वैसे उन दोनों को अब तक आ जाना चाहिए था, काफी देर हो गई है।
अल्लाह खैर करे।
ये
उफ, ये क्या हो गया?
ओहो, इसे भी अभी उतरना था।
वहाँ सब हमारा इंतजार कर रहे होंगे।
और अब ये चेन चढ़ेगी भी बहुत मुश्किल से।
आप कोशिश करें, चढ़ जाएगी।
मेरे तो हाथ भी बहुत गंदे हो चुके हैं।
उसकी खैर है, आप एक बार चेन तो चढ़ा लें।
यस, हो गई। बस अब जल्दी चलें।
अस्सलामुअलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम। Usaid भाई, क्या सबको चिप्स खाने के लिए बुलाया था?
हम आपका ही इंतजार कर रहे थे, आप आए नहीं तो हमने सोचा कुछ खा लें।
तो फिर हम भी खाते हैं।
आपके हाथ कितने गंदे हो रहे हैं।
वो साइकिल की चेन उतर गई थी।
अच्छा, तो पहले हाथ तो धोकर आए, फिर मैं अपनी कमिंग ऐप के बारे में बताऊंगा।
हम अभी आए। प्यारे बच्चों, हमें अपना वक्त जाया नहीं करना चाहिए, बल्कि अपनी लाइफ को डिसिप्लिन के साथ गुजारना चाहिए। खास तौर पर नमाज वक्त पर पढ़नी चाहिए। और आप दावत इस्लामी की नमाज से मुतालिक प्रेयर टाइम्स ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और इस ऐप से आपको इंशाअल्लाह जबरदस्त इंफॉर्मेशन हासिल होगी।